हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप maruti suzuki factory में कैसे जॉब पा सकते हैं, कैसे आपको नौकरी मिलेगी, सैलरी कितनी रहती है, क्या-क्या काम करना पड़ता है, गाड़ियां बनती कैसे हैं। तो ये सारा प्रोसेस आपको बताऊंगा जिससे आपको पूरा क्लियर हो सके कि फैक्ट्री में काम क्या होता है, कैसे गाड़ियां बनती हैं, कैसे नौकरी मिलेगी, क्या काम करना पड़ेगा। तो वीडियो आप पूरी देखिए जिससे आपको पूरा समझ में आ सके। दोस्तों इसकी दो फैक्ट्रियां हैं, एक है मानेसर में और दूसरी है गुरुग्राम में। इसमें बहुत सारी भर्तियां अभी चल रही हैं और इस टाइम अगर आप अप्लाई करेंगे तो आपकी कहीं ना कहीं जॉब लग जाएगी। दोस्तों मारुति कंपनी बहुत सारी गाड़ियां बनाती है जिसमें वैगनार, स्विफ्ट डिजायर, बलेनो, तो ये सारी ऐसी गाड़ियां आपको बहुत सारी आपको देखने को मिल जाएंगी। ये सारी गाड़ियां मारुति कंपनी बनाती है। दोस्तों मारुति कंपनी बहुत बड़ी कंपनी है जिसके दो प्लांट हैं, एक मानेसर में और एक गुरुग्राम में। दोस्तों मारुति कंपनी में जो गाड़ियां बनती हैं उसमें जो वेल्डिंग का काम होता है वो ऑटोमेशन का होता है, जैसे रोबोट्स उसमें गाड़ियों की वेल्डिंग करते हैं। जैसे आप यहां पर देख सकते हैं किस प्रकार से रोबोट्स वेल्डिंग कर रहे हैं। लेकिन फिर भी बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जिसमें लोगों की आवश्यकता होती है, क्योंकि हर काम रोबोट नहीं कर सकता। दोस्तों आपको बता दूं कि ये जो गाड़ियां बनती हैं वो एक कन्वेयर लाइन होती है, उस पर जो गाड़ियां होती हैं वो चलती जाती हैं और चलते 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 हमको काम करना होता है, जिसमें नो नट बोल्ट खींचना होता है, चलते चलते ही हमको खिड़की लगानी होती है, उसमें पेच कसना होता है। तो ये सारे काम होते हैं और कन्वेयर बेल्ट पे होते हैं, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। और हर और दोस्तों हर गाड़ी का एक नंबर दे दिया जाता है जो कि गाड़ी की बॉडी पर चिपका दिया जाता है। दोस्तों कंपनी में वर्क करते समय सर पर हेलमेट होना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि सारा का सारा जो काम होता है वो लोहे का होता है। ऐसे में सर पे अगर कोई चीज गिर जाती है तो उससे घायल हो सकते हैं, तो इसीलिए सेफ्टी का बहुत ध्यान रखा जाता है। हर वर्कर को एक ड्रेस प्रोवाइड कराई जाती है और हाथ में दस्ताने होने जरूरी होते हैं। दोस्तों जब गाड़ी बनाई जाती है तो बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जिसमें बहुत सावधानी रखनी होती है, जैसे गाड़ी के शीशे लगाना, हेडलाइट लगाना, ये सारे के सारे जो जोखिम भरे काम होते हैं उसको बहुत ध्यान से करना होता है। दोस्तों maruti suzuki me जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो बीस हजार से स्टार्टिंग होती है, जो कि बहुत ही अच्छी सैलरी होती है। अगर दोस्तों आपको दो साल या तीन साल का एक्सपीरियंस हो जाता है तो यही सैलरी बढ़ के पच्चीस से तीस हजार तक की हो जाती है। दोस्तों अगर हम बात करें इसमें क्वालिफिकेशन की तो हाई स्कूल या इंटर आपको होना जरूरी है, लेकिन अगर आप आईटीआई किए हुए हैं तो आपको सबसे पहले जॉब मिलेगी। दोस्तों अब बात करते हैं maruti suzuki company में आपको जॉब कैसे मिलेगी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं जो मारुति कंपनी है उसे बहुत सारे बंदों की आवश्यकता होती है, लेकिन जो मारुति कंपनी है वो कंपनी की तरफ से हायर नहीं करती है, वो कॉन्ट्रैक्टर बेस पर बंदों को हायर करती है। तो इसके लिए आपको कॉन्ट्रैक्टर का नंबर पता करना होगा, उसकी डिटेल आपको पता करनी होगी, कैसे कॉन्ट्रैक्टर्स की डिटेल और नंबर पता करेंगे वो मैं आपको प्रोवाइड करा देता हूं।
तो इसके लिए आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है। आप कंप्यूटर में ओपन कर सकते हैं, अपने मोबाइल में ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको टाइप करना है मानेसर मैन पावर एजेंसी, बस इतना टाइप करना है। अगर आप गुरुग्राम, अ, सर्च करना चाहते हैं, गुरुग्राम की फैक्ट्री आप सर्च करना चाहते हैं, उसके लिए आपको जॉब पाना है तो यहाँ पर गुरुग्राम कर सकते हैं। मुझे मानेसर में जॉब चाहिए तो मैं यहाँ पर मानेसर मैन पावर एजेंसी लिख दूंगा और बस टाइप कर दूंगा। फिर यहाँ पर देखिए इस प्रकार से बहुत सारी यहाँ पर डिटेल आ जाएगी। आप मोर लोकेशन पर क्लिक करेंगे, वैसे ही आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारी आपको डिटेल मिल जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं एस राम मोन मैन पावर सर्विसेज, तो यहाँ पर आप क्लिक करके इनकी डिटेल पता कर सकते हैं। ये देखिए, आप इन्हें कॉल भी कर सकते हैं, आप ये नंबर नोट भी कर सकते हैं, आप ये नंबर नोट भी कर सकते हैं इसका स्क्रीनशॉट लेकर, ठीक है। आप इन्हें कॉल कर कर पता भी कर सकते हैं। आपको किसी को भी एक भी पैसा नहीं देना है जॉब से पहले और ना जॉब के बाद, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ए के मैनेजमेंट सर्विसेज, ठीक है। तो ये सारे जो लोग हैं ये कहीं ना कहीं मानेसर में जो कंपनियां हैं उसमें जॉब प्रोवाइड कराते हैं, तो आप इन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मोहनी मैन पावर, तो यहाँ पर आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इनका नंबर लेकर कॉल करके पूछ भी सकते हैं, ठीक है। किसी को भी एक भी पैसा नहीं देना है दोस्तों। अगर दोस्तों आपकी जॉब लग जाती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।